आज की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कुछ अमेजिंग वैसलीन के ब्यूटी हैक्स यह वाले वैसलीन हैक्स बहुत अच्छे होने वाले है तो आपको वीडियो पूरा जरूर देखना है अगर पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्स्राइब करना है ने बाधवाच शुरू करते हैं इस वीडियो को वासलीन के लिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही असान सा लिप्स क्रब्स क्रॉब यह लिए ब्यूट के लिए मैंने शुगर यूज किया है सो बहुत ही अच्छा वर्क करता है यह लिप स्क्रब सेकंड वैसलीन के हिल्प से मैंने बनाया है एक लिप मास्क इसके लिए मैंने लिया है वैसलीन इसमें मैंने मिलाया है सैंडल उर दाट इस चंदन पाउडर और थोड़ा सा शहद हनी तो इसको बहुत अच्छे से मिक्स किया है और यह एज लिप मास्क में लगाऊंगी तो इसका कलर तो बहुत ही अच्छा है था और इसको आपको रखना है लगभग 10 मिनिट के लिए तब तक हम दूसरी हैक्स देख लेते हैं नेक्स है के लिए मैंने लिया है वैसलीन इसमें मैंने मिलाई है टर्मरिक खल्दी इसको मिक्स किया है और यह आपको लगाना है अगर आपको बर्न हुआ है, कट्स हुआ है या फिर इंजूरी हुए है छोटी से तो वहाँ पर आपको यह लगाना है नेक्स्ट है के लिए मैंने लिया है lemon essential oil फिर मैंने लिया है vaseline और इसमें मैंने इस oil की कुछ 3-4 बूंदे डाली है और इसको अच्छे से mix किया है और यह हमें लगाना है हमारे dark elbows और knees पे तो आप सबको पता है कि lemon essential oil darkness remove करने में बहुत ज़्यादा help करता है and vaseline will moisturize our skin इसमें मैंने बनाया है यह DIY body moisturizer इसके लिए again vaseline लिया है इसमें मैंने डाला है aloe vera gel लगभग छोटा एक चमच और इसमें मैं डालूंगी coconut oil नारियल का तेल और इनको अच्छे से mix करना है यह बहुत ही अच्छा है dry skin के लिए तो आपके पूरे body पे आपके legs पे hands पे आप लगा सकते हैं यहाँ पे मैं अपने hands पे लगा के दिखा रही हूँ इस time पे मैं निकाल रही हूँ यह lip mask यह lip mask बहुत ही अच्छा था यह चंदन powder का lip mask आप ज़रूर एक बार try करके देख सकते हैं आप चाहे तो यह lip mask निकालते समय थोड़ा सा massage भी कर सकते हैं तो बहुत ही soft lips होते इस से next hack के लिए makeup शुरू करने से पहले या फिर lipstick लगाने से पहले आपको लगाना है Vaseline lips पे और उसके बाद आपको एक tissue लेना है उससे थोड़ा सा wipe off करना है या फिर निकाल लेना है और उसके बाद आप चाहे तो कौनसे भी lipstick या फिर matte lipstick लगा सकते हो matte lipstick इसके उपर आपने लगा ली तो आपके lips dry नहीं होंगे और lipstick बहुत दे तक lips बहुत अच्छे सी रहेगी और आपके lips बहुत अच्छे सी रहेगी और आपके lips बी मिडल लेंज से तिप तक आपको कुछ इस तरीके से लगाना है तो इससे आपके बहुत ही manageable दिखने लगेंगे बहुत ज्यादा नहीं लेना है आपको बहुत ही हलका सा ही लेना है उसके बाद मालों को कॉम करना है तो एक immediate solution आपको इससे मिल जाएगा next hack में बात करते हैं उपर वाले freezy hair के लिए इसके लिए मैंने vaseline लिया है और इस vaseline को मैं लगाने वाली हूँ इस brush पे तो इस तरीके से आपको ये vaseline brush पे लगाना है इससे बहुत ज्यादा भी आपके बालों पे vaseline नहीं लगेगा और बहुत greasy hair नहीं दिखेंगे और इससे आपको hair पे brush करना है तो उपर के freezy hair बहुत तक manageable दिखने लगे नेक्स्थ है के लिए बेबी हैर के लिए तो उसके लिए मैंने यहां पी लिया है एक old वाला toothbrush और उसके उपर मैंने लगाया है vaseline तो इस तरीके से आपको baby hair को comb करना है brush की help से इससे आपके baby hair बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे तो यह बहुत ही helpful hack है नेक्स्थ है के लिए मैंने लिए है vitamin E capsule this is Evian 400 और इसको मैंने इसका oil मैंने मेरे backhand पे निकाल लिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा वैसलिन मिक्स किया है तो इसको बहुत अच्छे से mix करना है और यह आपको लगाना है आपके pigmented lips के उपर so pigmented lips के लिए यह hack बहुत ही useful है so next hack है perfume को last long बनाने के लिए तो जहां पे भी आप perfume लगाते हो वहां पे आपको वैसलिन लगाना है और उसके उपर आपको परस्विम लगाना है तो इससे क्या होगा perfume का smell बहुत देर तक टिका रहेगा next hack है vaseline का use आप gloss की तरह कर सकते हैं अगर आपकी lipstick matte है या creamy है और उसको आपको और glossy करना है तो vaseline उसके उपर ऐसे dabbing motion में लगाए तो यह भी एक बहुत अच्छी hack है next hack के लिए मैंने थोड़ा सा vaseline मेरे backhand पे लिया है और अब इसमें मैं add करूंगी highlighter और यह highlighter as a liquid highlighter आप लगा सकते हैं जहां जहां पे आप लगाते हैं so chick bone पे मैं इसको लगा रही हूँ तो यह जो है यह winter में बहुत अच्छा दिखता है एक तो glossy effect देता है उपर से moisturize भी करता है skin को और यह liquid highlighter का look बहुत ही अच्छा देता है so यह trick आप जरूर ट्राइ करके देखना इसके बाद next hack है जिनकी skin या body skin फट गई है या extremely dry है उनके लिए तो यहां पे मैं बॉड़ी moisturizer लिया है और इसमें मैं इतना सा vaseline मिला रही हूँ तो आप आपके हिसाब से quantity लिए सकते हैं तो यहां पे मैंने इन दोनों को बहुत अच्छे से mix किया है और जहां पे आपकी skin fat गई है या extremely dry है वहां पे आपको यह वाला moisturizer लगाना है So next hack के लिए यहां पे मैंने लिया है एक spoolie और मैंने मेरे fingers पे पहले vaseline लिया और उस spoolie को कुछ इस तरीके से में लगा रही हूँ ताकि ज्यादा vaseline भी ना लगे तो यहां पे मैं eyebrow set करने के लिए यह trick यूज करी हूँ तो मुझे eyebrow in place चाहिए पूरे दिन भर तो यह वाल अगर मेरे ट्रिक्स पसंद आ रहे है तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा उसके बाद next hack के लिए again मैंने लिया है vaseline उसमें मिलाऊंगी थोड़ा सा aloe vera gel और इससे में बनाऊंगी under eye cream आपको यह under eye cream night time पे ही लगानी है so night time पे आपको यह under eye cream लगानी ह यह बहुत ही moisturizing under eye cream है क्योंकि हमारी skin जो है under eye की बहुत ही थिन होती है so बहुत ही useful hack है उसके बाद next hack के लिए मैं बनाऊंगी एक vaseline का balm cold में जो balm हम यूज करते है वह वाला तो उसके लिए मैंने एक peppermint oil और eucalyptus oil लिया है तो यहां पे मैंने 45 बंदे peppermint oil की और 45 बंदे e या फिर आपके wrist पे लगाना है और उसका smell लेना है तो यह बहुत ही अच्छी hack है अगर आपको cold हुआ है तो so guys I hope कि आपको वीडियो पसंद आयोगा so हम मिलते हैं एक नए वीडियो में ये वीडियो देखने के लिए बहुत भन्यवाद so take care bye bye